हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम यहाँ पे भी सब बहुत अच्छे हैं। Welcome back to my YouTube channel. आज हम आ गए market Krishna bakery, Krishna sweets. मतलब हमारी साइड का ना, मेरी नहीं सॉरी मम्मा के साइड का सबसे बेस्ट bakery shop है ये। बहुत अच्छा मतलब पहले कुछ और था, आज मैं काफ़ी दिन बाद आई थी तो शायद उन्होंने ना यहाँ पे सब कुछ सेटअप चेंज कर दिया था। मैंने उनसे मालूम करा, मैंने कहा भैया सब चेंज कैसे हो गया, तो उन्होंने बताया कि उनकी बेकरी में ना आग लग गई थी, जिस वजह से सारा उनका माल वगैरह सब जल गया था। रात के टाइम आग लगी थी, तो उन्होंने ये दोबारा से सब कुछ सेटअप करा है, लेकिन बहुत प्यारा लग रहा था, बहुत प्यारा लग रहा था। भैया मेरे से कह रहे वीडियो बना रही है, तेरे को भी केक शॉप खोलनी है क्या? अरे मैंने कहा नहीं भैया मैं केक शॉप नहीं खोल रही, मेरा व्लॉग देखना Ruhi Khan vlogs पे, उसको आपको पता चल जाएगा कि मैंने ना आपकी शॉप का ना प्रमोशन करा है यहाँ पे बैठ के। कह रहे चल ठीक है, कोई तो है जो शॉप का प्रमोशन कर रहा है। बहुत अच्छी, मतलब यहाँ पे ना ज़बरदस्त वाली चाउमीन वगैरह मिलती है। तो बस हम लोग मार्केट आए हुए थे ना, तो मैंने कहा कुछ खा लेते हैं, तो मैंने कहा यार वीडियो बनानी तो बनती है, दिल खुश हो गया आज मेरा ना, बिल्कुल चेंज चेंज देख करना। मैंने कहा भैया आज ना लग रहा है कि हाँ किसी केक शॉप में आए हैं। पहले भी बहुत अच्छी थी, लेकिन आज ना, आज बहुत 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 ज़्यादा उन्होंने अपना अच्छा डेकोरेट कर रखा था दुकान को। और मैं सारी चीज़ें दिखा रही थी, छोटी वाली कह रही थी कि पागल हो जाइए तू, बस जहाँ मर्ज़ी अपना फ़ोन उठाया और वीडियो बनानी चालू। मैंने कहा यार एंजॉय करने दे, कुछ होना जाना तो है नहीं, लेकिन बस यह है, ये एक यादें रह जाएंगी। अगर मैं रहूँ ना रहूँ ज़िंदगी में, कम से कम लोग मुझे याद तो कर लिया करेंगे मेरी वीडियो देख देख कर। और एक साइड मतलब हर चीज़ का ना इन्होंने अलग अलग कर रखा है, मतलब अब अलग अलग क्या पार्टीशन कर रखी है ये कह सकते हैं। यहाँ हालत बहुत गंदी हो रही थी, मैं उसको उसको ना पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, जो भी है मुझे नहीं मालूम, लेकिन आती भी है कभी कभी, मन होगा तो आ जाएगी, नहीं होगा तो अभी रहन दे, अभी रहन दे। और यहाँ हम वेट कर रहे थे जो हमने ऑर्डर करा था, वही जो मैंने अभी आपको पहले बताया कि यहाँ की चाउमीन हमें बहुत पसंद है, तो बस वही हमने ऑर्डर की थी। और बस हम दोनों ही थे, तो छोटी वाली सिस्टर बहुत नाराज़ हुई थी घर जाकर कि अभी तुम कितनी बुरी हो, मेरे लिए लेकर नहीं आई। मैंने कहा तू साथ होती तो खाते, घर आते आते ना वो टेस्ट वो मज़ा नहीं रहता चाउमीन का। तो ये चाउमीन, और आप देख रहे हो ना ये तीन तरह की इसमें सॉस, केचप और एक सिरका। और ये जो वाइट वाइट पानी है ना, जो मिर्च वाला सिरका सा था, यार इतना मज़े का लगता है ना ये चाउमीन में डाल के। आहा, बात कर रही हूँ ना तो हमेशा की तरह मुंह में पानी आ रहा है ये सोच के। और ये देखना कितनी सारी मिर्चें डाल रही थी, मैंने कहा बहन हल्का हाथ रख ले, हद है, तुझे मिर्ची पसंद है इसका मतलब ये थोड़ी हर कोई मिर्च खाएगा। मुझे मिर्च बिल्कुल भी नहीं पसंद, मतलब नॉर्मल, बहुत तेज़ मैं नहीं खा सकती।
नोनू यहाँ पे कर रहा था अपनी अप्पी को परेशान, हमेशा की तरह जैसे वो घर पे आके करता है। और यहाँ हम खा रहे थे बिरयानी। ये बिरयानी ना नीचे जो अंकल है ना मतलब मम्मा सिक्योरिटी पे रहती हैं, जो इस घर के ऑनर हैं, उनका अपना होटल है। तो मैं उनको हमेशा कहती थी, अंकल बिरयानी किस दिन खिलाओगे, बिरयानी किस दिन खिलाओगे? तो आज वो दिन आ गया था जो उन्होंने मुझे बिरयानी मंगा के खिलाई। मम्मी कह रही, मर जाइयो तो बिरयानी से घर में बना ले। मैंने कहा, नहीं, मुझे घर में नहीं बनानी, मुझे अंकल के होटल वाली बिरयानी खानी है। तो उन्होंने दो तरह की बिरयानी मंगा के दी थी। दी थी मतलब मंगवाई थी। आ, एक नॉर्मल बिरयानी थी और एक मसाला बिरयानी थी। ये वाली मसाले बिरयानी थी, ये वाली बहुत डिलीशियस थी। वो तो बस काम चला हुआ, ऐसा लग रहा था उबले हुए चावल में नॉनवेज किसी ने डाल दिया। और ये ऊपर से वो प्याज़े फ्राई करते हैं ना, वो फ्राई प्याज़े करके मसाला मार के, अब खुद के घर दुकान से आएगी ऑनर के लिए तो ज़ाहिर सी बात है अच्छे से उसको सेट करके भेजेंगे ना, तो उन्होंने बिल्कुल बढ़िया वाली बना के भिजवाई थी। बना के क्या ऊपर से जो वो तड़का वड़का लगाते होंगे कुछ बिरयानी में वो लगाया था। और यहाँ देखो एक प्लेट में हम तीनों बहनें स्टार्ट हो गई थी। हमेशा की तरह जैसे मैं कहती हूँ ना, क्या कहती हूँ, यही कि हम लोग एक ही में खाना शुरू कर देते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है अलग अलग प्लेट लेके बैठे हैं हम लोग। यहाँ नेक्स्ट डे हो गया था और मैं नोनू को कर रही थी तैयार। और नोनू देखो तैयार होने में कितना परेशान करता है, कभी कुछ कभी कुछ। बस उसको परेशान करने के अलावा ना और कुछ नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता। अब क्या करूँ, ज़बरदस्ती उसको पहनाना पड़ता है, कभी डांटना पड़ता है और कभी कभी ना मैं थोड़ा सा मार देती हूँ, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। और फिर मारने के बाद ना अफसोस भी बहुत होता है, यार मैंने क्यों मारा, मासूम सा तो था, उसे क्या पता कि मैं उसको क्या कहना चाह रही हूँ, क्या समझाना चाह रही हूँ। लेकिन कभी कभी ना बहुत ज़्यादा ज़िद करता है यार, बहुत ज़्यादा परेशान करता है। यहाँ पे ना मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा था तो मैंने उसको नहीं नहलाया आज। मैंने कहा आज रहने देती हूँ, अगर नहलाऊँगी ना तो फिर वैसे भी इसको ना बहुत जल्दी बुखार आ जाता है, बीमार पड़ जाता है। ये मैंने कहा चलो मुँह हाथ धुलवा देती हूँ आपका और आपके कपड़े चेंज कर देती हूँ। तो यहाँ पे बस उसका मुँह हाथ धुलवा कर कपड़े चेंज कर रही थी। तो मुझसे कह रहा था मम्मा सामने कैमरा ऑन है, मेरी शेम शेम हो जाएगा। अरे मैंने कहा चलो यार तुम्हारी शेम शेम हो रही है। यहाँ पे बस उसको मैं कपड़े पहना रही थी और उससे बातें कर रही थी। और ना उसके साथ ना मुझे बोलना पड़ता है, मजाक करना पड़ता है, नहीं तो ना परेशान कर देगा। और इतने क्वेश्चन करता है ना माशाल्लाह, इसका माइंड इतना शार्प है ना, सब कहते हैं कोई चीज़ अगर किस, इसके सामने एक बार बोल दो ना, वो ये रिपीट करे बगैर या दस पंद्रह दिन तक बोले बगैर ना रह नहीं सकता। और इसके अंदर ये भी आदत है, कोई चीज़ अगर कैच कर लेता है ना पंद्रह बीस दिन तक तो बोलेगा और उसके बाद वो भूल जाता है, फिर कोई नई चीज़ इसके सामने आ जाती है। यहाँ तेल नहीं लगवा रहा था, लेट गया था, फ़ोन चल रहा था ना क्योंकि उसको कार्टून देखना था। मैंने कहा चलो तुम कार्टून देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपने बाकी के काम निपटा लेती हूँ। और बस यहाँ पे नोनू के स्लीपर लेकर आ गई थी क्योंकि उसको भेजना था उसकी दादी के घर पे। थोड़ा सा ना मुझे सुकून मिल जाता है जब ये दादी के घर चला जाता है ना। और बाकी यार घर के काम भी मैं अच्छे से निपटा लेती हूँ, जो मेरे एक्स्ट्रा काम होते हैं, जो मेरे बाहर का काम होता है, जैसे बाज़ार का काम हो गया, किसी के आना है जाना है, या कोई अपने सिलाई के कपड़े वगैरह देने जाना है, कमेटी के लिए जाना है, तो ये जो बीच का टाइम होता है ना, इस टाइम में मैं कुछ भी कहीं भी चले जाती हूँ। नहीं तो ना मुझे नोनू को साथ में ले जाना, अरे अल्लाह, बस इसको साथ में ले जाना मतलब समझ लो अपने साथ आफत ले जाना, वो वाला हाल है। तो मैं ज़्यादातर सोचती हूँ कि जब ये घर पे ना हो तब मैं अपने बाकी के काम निपटा लूँ बाहर के। तो बस यहाँ पे हमारा लड्डू रेडी हो गया था और मैं थोड़ा सा बस, वो कहते हैं ना गुस्सा कितना भी कर लो लेकिन प्यार बहुत आता है, तो बस वही प्यार आ रहा था इसके ऊपर। मैंने कहा चलो अच्छा हुआ तुम रेडी हो गए। तो अब मैं सबसे मेन वाला काम जो होता है ना उससे फारिग हो गई थी। और मैं आज ना उसकी फुप्पो नहीं आई थी उसको लेने, शायद याद नहीं आ रहा मुझे, शायद तबीयत ख़राब थी या उनके पैर में चोट लग रही थी। तो मैंने कहा कोई नहीं, मैं ही छोड़ने चली जाती हूँ, बाकी फिर मुझे और जो काम होंगे मैं आगे निकल जाऊँगी। तो यहाँ पे नोनू साथ साथ चल रहा था, ये साथ में पता नहीं कौन थी, आगे पीछे हो गए। और बस मैंने नोनू को कहा है तुम्हारी दादी का घर और अप्पी का घर, तो कह रहा मम्मा ये रहा। मैंने कहा जाओ फिर अपने घर जाओ यहाँ से। कह रहा आप भी चलो ना। और यहाँ देखो नीचे घुस जाएगा, इसको ना बच्चे की आवाज़ आनी चाहिए, पड़ोस में बच्चे की आवाज़ आ रही थी और वहाँ घुस रहा था, उसको मैं पकड़ के लेकर आई। मैंने कहा चलो तुम इधर चलो, कभी तुम्हें मैं वहाँ घुमाऊँ। और यहाँ मैं दिखा रही थी ये रूम, मतलब ये तो किचन है खैर। मेरे को ना अपना जो जिसमें मैं रह रही हूँ वो घर खाली करना है क्योंकि ये बिक चुका है। तो बस अभी रूम ढूंढ रही हूँ कि मेरे लायक, मेरे मुताबिक जैसा मुझे चाहिए वैसा घर मिल जाए। तो यहाँ पे हम लोग देखने गए थे, अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसा है कैसा नहीं। बिल्कुल फ्रेश बना हुआ है ये वाला, अभी कोई चढ़ा नहीं है। और इनको ना छोटी फैमिली चाहिए और हमसे छोटी फैमिली और होगी कौन, हम लोग गिनती के ढाई लोग सारे हैं। तो दो रूम सेट है ये वाला। और यहाँ पे ना यार थोड़ा थोड़ा क्या बहुत कॉस्टली होता है यार रेंट पे रहना ना, सच में मतलब सिंगल रूम में गुजारा हो नहीं सकता, डबल रूम सेट लो तो इतना इतना हाई हो जाते हैं ना उसके रेट के बोलने से भी ऐसा लगता है यार इतने महंगे घर है, इतना महंगा घर है। तो बाहर सारी गली वगैरह थी, यहाँ पे वॉशरूम है, मतलब बालकनी में वॉशरूम दे रखा है।
मतलब वॉशरूम और टॉयलेट ना अटैच है। बस ये था, मैंने कहा चलो ये शेयर कर लेती हूँ आप लोगों के साथ कि कैसा है कैसा नहीं। और उसके बाद देखा, मैंने कहा था ना आपको कि जो मुझे काम करने होते हैं, मुझे लाना था राशन, तो बस यहाँ पे मैं राशन वाले की दुकान पे आई हुई थी। जो जो मुझे चाहिए था मैं लिस्ट बनाकर तो नहीं लेके जाती, पता नहीं क्यों मेरे अंदर आ जाता है कि मैं लिस्ट नहीं बनाती किसी भी चीज़ की। बस दुकान पे जाके खड़ी हो जाऊँगी, भैया ये दे दो, ये निकाल दो, ये निकाल दो, ये निकाल दो, इतना चाहिए इतना चाहिए, बस ऐसे ऐसे बोलती रहती हूँ। और दुकान में जो सामने दिखता रहता ना, और एक्स्ट्रा चीज़ें याद आती रहती है, हाँ यार ये भी रह गया था, ये भी रह गया था। तो बस यहाँ सारी चीज़ें भैया बिल बना रहे थे एक साइड पे, और यहाँ नोनू ना अपनी स्ट्रिंग वगैरह लेके खड़ा था, साथ में फुप्पो आई थी उसकी, तो वो परेशान कर रहा था ना, तो उनके साथ खेल रहा था। और यहाँ पे मैं अपना काम भी करवा रही थी, उसको ना घबराहट हो रही थी भीड़ को देखकर कि मम्मा चलो बस किसी तरीके से। मैंने कहा ठीक है। यहाँ पे वो कट्टा शट्टा सा बाँध दिया उन्होंने, क्योंकि सामान ना काफ़ी ज़्यादा हो गया था, छोटी मोटी थैली में तो आ ही नहीं सकता था, तो उन्होंने कट्टे में बाँध दिया। और अब कहने लगे बताओ किसके सर पे रखना है, मैंने कहा ये जो बच्चा खड़ा है ना इसके सर पे रख दो। हंसने लगे, कह रहे यार मैडम आप भी कैसी बात करते हो। मैंने कहा कैसे क्या, मैंने कहा लेकर जाएंगे हाथ में, सर पे क्या रखना है इसको। तो बस यहाँ पे आ गया था, आते आते देखो इसका मुंह खुल गया था, वो जो उन्होंने रस्सी बांधी थी, पता नहीं कैसे रस्सी बांधी थी। और फिर आते ही यहाँ से ना मतलब पहले राशन लिया, और फिर यहाँ पे ये मेरा तेल ख़त्म हो रहा था तो सरसों का तेल मंगवाया कोल्हू से। मतलब दोनों चीज़ अलग-अलग जगह से लेने को सरसों का तेल अब मैं वहाँ से ले सकती थी, लेकिन आदत है ना कोल्हू के लेने की, तो कोल्हू से मंगवाया। इधर अपना डेयरी वाला सामान जो मैं नॉर्मल घर में यूज़ होता है, दूध दही पापे फ़ैन जो भी, बस आज का सारा दिन भागम दौड़ी में, कभी इस दुकान पे जाओ इधर से सामान लो, दूसरी दुकान पे जाओ दूसरी दुकान से सामान लो, तीसरी दुकान पे जाओ तीसरी दुकान से सामान लो, बस सारा दिन ऐसे ही निकल गया था। और यहाँ पे अभी मेरा मूड नहीं था कि मैं दूध गर्म करूँ, तो मैं फ्रिज में सेट करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन यहाँ जगह नहीं थी। तो मैंने कहा चलो वेजिटेबल वाली ये ट्रॉली है, इसमें जगह है, मैंने कहा इसी में डाल देती हूँ, बाद में देखी जाएगी जब गर्म करना होगा। अभी हालत ऐसी नहीं है। और यहाँ पे ये क्या फ़ैन पापे, आप लोगों के यहाँ क्या बोलते हैं इसको ये भी बताना, टोस्ट वगैरह भी कुछ कहते हैं ना। और ये अंडे वंडे रखे हुए थे, मैंने कहा कभी गिर गिर आ जाए तो इनको भी थोड़ा सा साइड कर दिया। मैंने कहा बस पता चल रहा ज़रा सा हाथ लगा और हो गया काम। यहाँ फॉर्चून की थैली मैंने देखो डब्बे में कैसे रखी है, अगर खोल के रखती हूँ ना ये डब्बा ना कितना भी धो लूँ मुझे बड़ा गुस्सा आता है, ये चिकना चिकना सा हो जाता है। मैंने कहा अपना इसको थैली में रखा करूँगी, ऐसे अलग से पलट के नहीं रखूँगी यहाँ पे। बाकी किचन विचन सब क्लीन हो रखी थी, थोड़े से बर्तन थे मैंने कहा धो लूँगी। और ये चने की दाल भिगो के रख रखी थी, मैंने कहा आज चने की दाल की खिचड़ी खानी है, मेरा बहुत मन कर रहा था खिचड़ी खाने का। और यहाँ ना वो तेल पलटने के लिए ना मैं डब्बा धोने खड़ी हो गई थी, मैंने कहा ऐसे गंदे डब्बे में तो कती ना रखूँ मैं, तो बस ये धोना था। और धुल के फिर जब ये सूखेगा ना उसके बाद तेल पलटूंगी। सबको पता है यार सूखने के बाद ही तेल पलटा जाएगा, मैं भी पोपट वाली बातें करती हूँ।
बस कर दी बात अब और थक भी गई, कुछ ज़्यादा जल्दी जल्दी बोल रही हूँ ना आज मैं, मुझे खुद ऐसा लग रहा है। बाकी चलिए वीडियो का कर देते हैं यहीं पे एंड, नहीं तो आप सब बोर हो जाओगे और कहोगे रूही इतनी लंबी वीडियो क्यों बनाती है भाई, छोटी कर थोड़ी सी, लेकिन नहीं होती मुझसे छोटी, क्या करूँ, छोटी वीडियो नहीं बना पाती मैं, लेकिन ठीक है इतना चलेगा, मुझे बर्दाश्त करने वाले कर रहे हैं बर्दाश्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। दुआओं में हमेशा याद रखना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।